Hi guys, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम समझेंगे बाल तोड़ बॉयल्स जैसे बोलते हैं, इसका ट्रीटमेंट क्या कर सकते हैं घर पर आप, या कोई व्यक्ति इसका ट्रीटमेंट कैसे करा सकता है। दोस्तों यहाँ पर बात की जाए अगर बाल तोड़ की, तो देखो भाई नाम से क्लियर है, बाल टूट गया, घाव बन गया। बाल जाहिर सी बात है, बाल होता है उसके अंदर जड़ होती है। अगर कई बार क्या होता है कि चलते उठते बैठते बाल खिंच जाता है या पट जाता है, बोल सकते हैं कि वो लुच जाता है, ऐसा बोल सकते हैं, खिंच जाना लुच जाना बात एक ही है। तो जब बाल खिंचता है तो जड़ सहित खिंचता है, और जब जड़ सहित खिंचता है तो वो एक अपने अंदर एक इंजरी छोड़ देता है, ठीक है। वो इंजरी इतनी मामूली होती है कि आपको दिखती ही नहीं, लेकिन बॉडी के लिए तो इंजरी इंजरी ही होती है। आप उस पर ध्यान नहीं देते हैं, पानी वानी लगता है, धूल मिट्टी लगती है, तो वहाँ पे इन्फेक्शन बनना शुरू हो जाता है, और फिर धीरे धीरे वो एक फुंसी का रूप ले लेता है, और फिर आप उसको और इग्नोर करते हो, दबाने की कोशिश करते हो, और वो ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर धीरे धीरे गुट्टा सा दिखने लगता है, एक गठन टाइप का दिखने लगता है, तब दर्द करता है, तब आप सोचते हैं अब ये तो बाल तोड़ हो गया है। तो होता क्या है बेसिकली बाल तोड़ की कंडीशन में कि भाई वो छोटी सी इंजरी रहती है, उसमें इन्फेक्शन बन जाता है, और वहाँ पे जो सिबेशियस ग्लैंड्स होती हैं उनमें पस भर जाता है, और फिर वो बढ़ने लगता है बहुत स्पीड के साथ, वो पेनफुल होता है बहुत ज़्यादा। तो अभी इस कंडीशन में इलाज की बात कर रहे हैं हम, तो कैसे करना है। देखो भाई पहली चीज़ तो आपको ये समझ लो भाई प्रिवेंशन, कि भाई उठते बैठते थोड़ा ध्यान दो कि भाई कोई बाल खिंच तो नहीं रहा, तो इससे हमेशा बस बचे रहोगे, हमेशा तो किसी को होता नहीं, कभी कभी होता। तो बात करें ट्रीटमेंट की, एलोपैथिक ट्रीटमेंट की, तो मेडिकल स्टूडेंट देखते हैं मेरे वीडियोस, तो मैं उनको बताना चाहूँगा आम आदमी ये ट्रीटमेंट घर पर ट्राई ना करे क्योंकि साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पे बात की जाए मेडिकल इसका ट्रीटमेंट क्या है। देखो भाई आपको कुछ नहीं करना, अगर ये छोटा मोटी गठान है तो उसको आपको कंट्रोल करने की कोशिश करना है। कोई भी एंटीबायोटिक दे सकते हैं और आ, कोई भी पैरासीटामोल, डाइक्लोफेनिक, पेन किलर दिया जा सकता है, ठीक है। तो augmenting 625 ले लो या मॉक्सिकाइंड 625, ये एंटीबायोटिक चलेगा तीन दिन सुबह शाम पानी के साथ खाने के बाद। इससे क्या होगा कि जो भी इन्फेक्शन होगा वो ख़त्म हो जाएगा। उसके अलावा पैरासीटामोल ले लो या कोई एसिक्लोफेनिक, डाइक्लोफेनिक, कोई भी पेन किलर, पैरासीटामोल से ही अधिकतर काम हो जाता है, इतना आपको डीपली जाने नहीं है। पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम सुबह शाम तीन दिन, दर्द खत्म। उसके अलावा क्या करना, कोई मल्टीविटामिन पकड़ा दो भाई, ऊन हीलिंग हो जाएगी भाई। कोई भी मल्टीविटामिन दे दो, zinc, vitamin C, vitamin B complex, कोई भी दे सकते हैं। इनमें से क्या होगा कि ये हीलिंग को बढ़ाता है। तो इसका कोई ज़्यादा बड़ा ट्रीटमेंट होता नहीं है, ठीक है ना। अब अभी क्या है, कई लोग इसमें बहुत कमा लेते हैं, कमाने वाली बात नहीं होती, आदमी को आराम मिलना चाहिए, इतनी बड़ी समस्या नहीं होती है। अभी बात आती है कि कंट्रोल नहीं कर पाए और वो ठीक नहीं हो रहा, सूख नहीं पा रहा, ठीक नहीं हो पा रहा, अब क्या होगा, बड़ी घटान बन गई है।
तो उसका इंसाइजन करना होगा, इंसीजन करना होगा। इंसीजन मतलब कि उसको काट के पस निकालना ही पड़ेगा, मतलब चीरा लग रहा है, छोटा सा मामूली सा चीरा लगता है। होता क्या है कि इस कंडीशन में अगर किसी का ज़्यादा बाल तोड़ बढ़ गया है, कंट्रोल नहीं हो पाया, तो sumag क्रीम मैंने वीडियो बनाया, आप वो देख लेना। sumag क्रीम को अप्लाई करना चौबीस घंटे के लिए। पहले वो भी तब अप्लाई करना है कि अगर मुंह नहीं बना होगा, मुंह बन गया तो वो अप्लाई करने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो अगर मुंह नहीं बना है, गुठली दिख रही है, तो आपको sumag अप्लाई करना चौबीस घंटे के लिए। फिर चौबीस घंटे बाद आपको उसको दबाना है, फोड़ना है, उसमें जितना पस है वो पूरा निकालना है, तब तक दबाना है जब तक कि ब्लड ना आने लगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है कि भाई पस पूरा निकल चुका है। नॉर्मली जो ड्रेसिंग होती है बीटाडाइन वगैरह के साथ आप कर सकते हैं, गॉज पीस वगैरह लगा के उसको पैक कर दो, और फिर यही ट्रीटमेंट बाद में चलेगा जो मैंने आपको बताया, मॉक्सिकाइन छः सौ पच्चीस, पैरासीटामोल और जो भी मल्टीविटामिन है वही चलेगा। और इस दौरान हो सकता है पेशेंट को गैस बनने लगे, क्योंकि जब ये हैवी एंटीबायोटिक आदमी को दोगे आप तो गैस बनने लगती है। छः सौ पच्चीस बहुत हैवी पावर होता है एक बार में। तो पेन फोर्टी टैबलेट आता है, पेंटाप्रोजोल फोर्टी मिलीग्राम, ज़रूर नहीं कि पेन फोर्टी लो आप, जो आपको इच्छा हो वो ले लो, ठीक है। तो पेन फोर्टी ले लो, सुबह सुबह देना खाली पेट, उससे क्या गैस वगैरह नहीं बनेगा, आदमी को क्या चौबीस घंटे थोड़ी कंफर्टेबल रहेगा। तो यही इसका नॉर्मल सा ट्रीटमेंट होता है बाल तोड़ का, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आता है तो लाइक करें, नए चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। सो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।